शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें जो हर औरत के रिदे की गती बढ़ा देता है उसके पास आते हैं सासे रूचाती हैं कौन तेरा प्रेमी पर पर क्या हर बार की तरह इस बार भी काम निकालकर वापस भेज़ देना अपने उस प्रेमी दावंश को देखा कनक महल में इतने सारे काम हैं और इससे देखो काम प्रे ये चलुग! अब इस कक्ष कदवार इसके काम खतम होने के बाद ही खुलेगा ए अम्वेमा, उझे इन दुष्टों से लड़ने की शक्ती देना अब नी की जलन से तो बच गई थी, अब देखती हो, मिट्ची की जलन से कैसे बचती है वो और ये खबर सुनकर उस टाकनी की हृदे की जलन भी मिट जाएगी चलो झाल इननननननननननननननननननननन देता जैसे हैं झाल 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 तुम्हारे पास तुम्हारे पास मेरी चंद्रा क्या वो लड़की वापिस आ गई? इसका मतलब मुझे अब इस लड़की कोई जरौत नहीं तुम लोग जाओ, मैं जल्दी आता हूँ क्या हूँ सुराज वो तुमको अपने घर जाना थाना तो तुम जाओ अकेले? हाँ तो मुझे कोई ज़ूरी काम्याद आगया तो तुम्हें नहीं ले जा सकता सुराज, सुराज रुको तुम्हेरी बात को सुनो लगता है अब आ रही है बहुत परिशान किया ना तुमने आमें सुने ना अब हम तुम्हे करते हैं पर सोच अधिराज कैसे है कैसे, कैसे, कैसे हाँ अस्वस्त होने का अपिना करते हैं हाँ सुबह से प्रतिक्षा कर रहे हैं पर अभी तक नहीं आई चिंता ही नहीं ऐसे अमरी अगली बार जंगल में ले जाकर शीर के सामने छोड़ेंगे तब समझ में आएगा अथा नहीं क्या सुमस्ति अपने आपको एक अमंडी लड़की अधिनाज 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 आखों में वही क्रोज पोटों पे वही अंगारे वही बला के खुपसूरती वही लभाने वाली अदा और वही मेरी चंद्रा चंद्र ने खा तुम मेरे ले हमेशा मेरी चंद्रा ही रहोगी यह तो सिर्फ एक जीव है अगर हवा का जोका भी तबे परिशान करे तो उसे भी मैं गती हीन करतूंगा जानते हूं इसलिए तो यहां मिलने आई हूं तुमसे और सुबाद मुझसे मिलने आई हो वो भी एक कारण के साथ है मुझे लगा तो मेरी याद तुम्हें यहां खीश लाए है सच कहा तुमने बहुत याद आ रहे थी तुम्हारी तुम्हारी भी और तुम्हारी इन मीठी मीठी बातों की भी है अम्बे मा इस पर नानी से बचा ले ना तारा नानी कहां थे तुम रात भर? अब नानी वो वो मैं ना रहनी दो रात भर बाहर रहकर तुम एक भूल कर चुकी हो अब मैं नहीं चाहती कि जूट बोलकर तुम एक और पाप करो इसलिए कुछ कहने की जरूरत नहीं है मैं तो बस ये जानना चाहती थी कि तुम ठीक हो की नहीं मुझे याद से निकलना है है अब मादद करो कौन है अंदर? कुछ करें तुम यहां पर वह बसाले तुम अपर वह इतने सारे मसाले तुम अकेली तियार करोगी कुछ के हलत देखिए तुम रहे तुम चुगाया से और भी धासे वह कर लेंगी तुम निकलाया से है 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 अभी तक काम खत्ब नहीं हुआ, तो यह जा का रही है? रानी मा का आदेश की काम आज ही खत्म हो जाना जाहिए, वो भी दो घंटे के अंदर ओहो, दो घंटो में? फिर तो इस काम को बहुत जल्दी करना पड़े गए नहीं? आँ, पर होगा कैसे? कनक, तुम खुद क्यूं नहीं कर लेती हो इस काम को? अब मतलब, हम इस दासी को अपने काम से लेके जा रहे हैं और तुम तो जानती हो कि माँ हमसे कितना प्यार करती है मतलब, उन्हें खुद से जादा चिंता हमारी रहती है और जब उन्हें ये पता चलेगा कि तुम ने इसे हमारे काम से जाने से रोखा तो बहुत क्रोधित हो जाएंगे और हम नहीं चाते कनक कि माँ तुम से क्रोधित हो और तुम यहां खड़ी-खड़ी क्या कर रही हो? कि यहात मुदो और हमारी सेवा में लग जाओ कि चलो कोई बात महीं कनक इन चोटी-चोटी हार से कभी हार मत मानना बलके इस से सीख लेकर अपने लक्ष के ओर बढ़ना फिर देखना तुम्हें सफल होने से कोई नहीं रुक सकता पर मा वो लड़की का नक तो चिंता मत कर दावन शारा है फिर देखना वो इस लड़की का क्या हाल करता है पुरानी बातों को भुला दो ना दांश गलतियां किससे नहीं होते मुझ से भी होई पर तुम्ही क्या लगा कि इतने वर्षों बाद मेरा तुम्हारे लिए प्यार कम हो गया नहीं दांश कभी नहीं तुम मेरे रिदे में सांसों की तरह बस्ते हो और में तुम्हारी रिदे में धरकन की तरह और यही सच है सच तो यह है कि जब भी तुम्हारी प्यार भरी है चाशनी से भरी भी बाते सुनता हूं तो ऐसा लगता है मैंने मधीरा पान कर लिया है अपना आपा खो देता हूं और सिर्फ तुम्हारा आज़ता हूं तुम सिर्फ मेरे हो दांश सिर्फ मेरे हमेशा अब को किसने हमारी चान को परिशान किया है इस मिर्ची की जलन से बचने का उपाय है हमारे पास पाने के ठंड़क है हाँ, ठीक है अब बताव क्यों डून रहे थे मुझे क्या कान था मेरा? ठून रहा था? तुम्हे? कब थोड़ी देर पहले पर मैं तुम्हें क्यों डून डूना? अच्छा तो उस दिन भी नहीं डून रहे थे जंगल में जब जंगली जानवर से बचाया था मुझे अच्छा उस दिन? नहीं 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 मतलब मैं ढून तो रहा था पानी चाहिए था पर तुम तो दासी हो ना? तुम्हें पता हो ना चाहिए कि कब हमें जल चाहिए और कब भोजन जाओ जाकर आपने जल लेकर क्या हो माफ कीजेगा राजा साहिब पर जो आपने मुझ पर डाला वो क्या था? मुझे तो वो पानी ही लगा हाँ पानी पर हमें और पानी चाहिए था जाओ जाकर हमान ले पानी लेकर यह जाओ शी राजा साहिब हाँ मुझे अतराज से उनके माता-पिता के बारे में बात करनी चाहिए वो सकता है, यह उनके बारे में और जानना चाहे और फिर इन्हें इनकी असली मा से मिलवाना आसान हो जाए क्या देख रही हो इसे? यही कि तुम अपने पिताजी जैसे बिल्कुल भी नहीं हो राजा साहब तो बहुत उदार, परोबकारी और शीतल स्वभाव के इन्जान थे और तुमें देखो, हर समय नाप पर गुस्सा रहता है राजा साहब का एक भी गुण तुमारे अंदर नहीं है तो यह क्या तुम जानते हो हुमारे पिताजी हो? कौन नहीं जानता उनके बारे में, बस तुमें छोड़ कर वैसे मैंने उन्हें कभी देखा नहीं है पर मेरी नानी हमेशा कहती है कि राजा साहब जैसा दयालू इनसान और कोई है ही नहीं इस दर्दी पर प्रजा से बात करना, उनके दर्द को समझना, यहां तक के उनके कश्ट तूर करना यही तो काम था उनका पर तुमें तु मैंने बस शिकार करते देखा है प्रजा से बात करते महीं प्रजा से खाते हैं मैं तुम क्यूगे, सुनना तुम क्यों और कुछ बताओना मैं पृत हैं मुझे साथा तो नहीं पता. प्रहा रहा है नुने नानी हमें बहुत कुझ जानती है उन्होंने उन्हें बहुत करीब से देखा है अगर तुम चाहो तो हम नानी के पास जाकर राजा साहिब की बहुत सारी बाते जान सकते हैं जाना चाहते हो नानी के पास जानना चाहते हो अपने पिताजी के बारे में बोलो है एक लड़की सुनेन, उस अधिराज ने जबर्दस्ती उससे विवा किया और उसे महल में उठा कर ले आया अधिराज, तुम्हारे नाम का बेटा हाँ वही, और उस लड़की के महल में आते ही, मेरे हर कार्य में विग्न पढ़ने लगा तांश, मुझे इस लड़की ने बहुत परिशान किया है उसे मारने की कई असफल कोशिशे कर चुकी हूं मैं पर मुझे विश्वास है कि तुम जरूर सफल होगे सुनेना, नाम में कुछ बात तो है तुम अपने चान से चेहरे से चिंता की लकीरे हटा तो समझो तुम्हारा काम होगे सच तेकि मेरी एक शर्थ है तेकिन अभी नहीं सही वक्त आने पे तुम्हे अपनी शर्थ बताऊगा तुम्हे मेरी शर्थ माननी पड़ेगी पड़ना मैं तुम्हे भी पत्थर की मूरत बनादुआँगा मुझे तुम्हारी हर शर्थ मन्जूर है एक काम करो तुम सोच लो मुझे काम है मैं जा रही है सुने ना हमें हमें बताऊ ना तुम्हारी नानी और क्या थिया हमारे पिताची के बारे में बता तो दिया अब कुछ याद आएगा तो फिर से बता दूँगे अभी मुझे जाने दो सुने शुने ना सुने बताची के बताची के बताची के तुम्हारी ना अब वो बाहर से अंदर कैसा है इस महल में भाहर से तो ये महल अद्रिश्या है तो क्या ये दाकिनी की सच्चाई के बारे में जहनता है अब्द्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्स करें जहनता है